अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है, decomposed body of American found in an apartment. साथियों, आपको बताना चाहूँगा बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है। फ़हद अल अहमद एरिया में एक अमेरिकन यानी अमेरिका का रहने वाला एक्सपर्ट की बॉडी अपार्टमेंट में पाया गया है जो कि मरा हुआ था। उसके नेबर के द्वारा कंप्लेन किया गया था, पुलिस में कंप्लेन की गई थी क्योंकि दोस्तों काफ़ी दिनों से उसको देखा नहीं गया गया था और काफ़ी ज़्यादा महक रहा था, जिसकी वजह से पुलिस वहाँ पे पहुँची। पुलिस जब वहाँ पे पहुँची दोस्तों देखा गया, दरवाजे को तोड़ा गया तो वो अमेरिकन शख्स जो है वहाँ पे मरा हुआ था। अब पुलिस फिलहाल अभी तफ्तीश चल रही है कि उसको मारा गया है या फिर किसी कारण उसकी मौत हुई, क्योंकि उसको क्योंकि दोस्तों फॉरेंसिक डिपार्टमेंट की उसको बॉडी को भेज दी गई, उसको हार्ट प्रॉब्लम भी हो सकता था, इसकी वजह से भी मौतें हो सकती है, या फिर उसको किसी ने मारा, तो उसके बारे में भी डिटेल निकल कर बहुत ही जल्दी आ जाएगी। तो फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को उसको बॉडी को भेज दिया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है कुवैत म्यूनसिपैलिटी की तरफ से आ रही है। तो कुवैत म्यूनसिपैलिटी की तरफ से साथियों कल के दिन एक कैंपेन चलाई गई थी। कैंपेन के दौरान वहां पे इक्यानवे वॉयलेशन और वार्निंग को वहां पे दिया गया। अब खबर दोस्तों ये आ रही है कि 18 ऑर्डर दिया गया है कि बिल्डिंग रेगुलेशन को तोड़ने के लिए 18 बिल्डिंगों पर दोस्तों कुछ किसी तरह का प्रतिबंध लगाया गया है, जिनमें से deadline to voluntary vacate 12 basement और लगभग 42 को ब्लॉकिंग वॉयलेटेड प्रॉपर्टी के लेकर दोस्तों लगभग तीन हफ्तों के लिए वहाँ पे वहाँ पे दोस्तों वहाँ पे बंद किया गया। दोस्तों ये कैंपेन जो है लगभग तीन हफ्तों से चलाया जा रहा था। तो कुल मिला के ग्यारह वॉयलेशन को वहाँ पे दर्ज किया गया अलग अलग वॉयलेशन के लिए। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। वीडियो के स्क्रीन में दोस्तों फोटो जिनकी आप देख रहे हैं, ये शख्स को स्मगलिंग के करने के दौरान उसको पकड़ा गया। खबर दोस्तों ये है कि administrative of narcotic control department के तरफ से एक रेसिडेंट्स को वहां पे पकड़ा गया है लगभग 100 किलो नारकोटिक सब्सटेंस के साथ, जो कि into the country from neighbouring country, यानी दोस्तों वो दूसरे कंट्री से अपने देश में वो ला रहा था। इसकी एस्टिमेट मार्केट वैल्यू लगाया जाए तो मिलियन कुवैती दिनार तक का दोस्तों ये हो जाता है। तो वीडियो के स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये कुवैती शख्स को फिलहाल गिरफ्तार किया गया है। भारी मात्रा में नारकोटिक सब्सटेंस को भी पकड़ा गया है। अब इस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो स्मगलिंग को लेकर है। तो साथियों खबर यह है, smuggling attempt of over 1000 subsidised powder milk tin in fall by custom. साथियों लैंड कस्टम डिपार्टमेंट की तरफ से भारी क्वांटिटी में फूड राशन फूड आइटम को वहां पे जब्त किया गया। यानी दोस्तों राशन की जो सामान होती है उसे वो इलीगल तरीके से बेच रहा था। ड्यूरिंग द इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन करने के दौरान लगभग एक हज़ार जो मिल्क पाउडर होता है दोस्तों, जो बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर बड़ों के लिए जो मिल्क पाउडर होता है, एक हज़ार पैकेट सॉरी एक हज़ार टिन पाया गया है। लगभग 400 ऑयल कैन यानी 400 दोस्तों डब्बा जो होता है तेल का वो पाया गया है। फूड की आइटम, खाने पीने की चीज़ें ये सभी को दोस्तों जब्त किया गया। वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों फोटो जैसा कि आप देख सक रहे हो। अगली जो खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो एंटी नारकोटिक एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से आ रही है। तो उनके तरफ से एक इजिप्शियन वर्कर को वहां पे गिरफ्तार किया गया, फिशरमैन इन कुवैत। अब दोस्तों वो क्या करता था, फिशिंग का काम करता था और उसके साथ साथ वो स्मगलिंग करने के भी करता था। उसके साथ दोस्तों लगभग 100 किलो का हैसिस को बरामद किया गया है और बरामद किया गया लगभग उसकी जो कीमत दोस्तों है वो पच्चीस हज-, प-, दो लाख पचास हज़ार के डी का दोस्तों ये है। ये दोस्तों काम जो है ईरान और मिस्र और ये कुवैत के बीच में किया जा रहा था दोस्तों। जो फाइलाका आइलैंड है और दोस्तों जो मिस्कान आइलैंड है उन दोनों के बीच में आना जाना वो लगातार करता था। अगली खबर की ओर साथ में चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है, 12 prostitutes expert cross dress and fake cop arrested. Ministry of interior की तरफ से लोगों वहां पे 12 लोगों को गिरफ्तार किया गया है कैंपेन के दौरान, जिनमें से कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है वो नकली पुलिस वाला बनकर लोगों को ठगी करते थे और कुछ लोगों को पकड़ा गया है प्रोस्टिट्यूशन के धंधे में, जिसको लेकर सभी को गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार कर कर सभी पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। तो दोस्तों ये घटनाएं जो है प्रोस्टिट्यूशन का कुवैत में काफ़ी बढ़ गया है। ये बहुत दोस्तों ये जिस्मानी धंधा होता है औरतों का, महिलाओं का, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। हर दिन दोस्तों एक दिन छोड़ के एक दिन ये खबर मैं आपको सुनाता ही हूँ। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़।